देखो बच्चों, हम ग्रेडियंट, डाइवर्जेंस और कर्ल का जो चैप्टर कर रहे थे उसके अंदर हम प्रॉब्लम पा रहे थे, आइडेंटिटी भी कर दी थी हमने, और आइडेंटिटी करने के बाद आप कुछ प्रॉब्लम थी इनकी जो है वो प्रॉब्लम सोल्व कर रहा हूं मैं। एक दो प्रॉब्लम बोली इन्होंने। तो एक एक्सरसाइज नंबर फोर्थ है हमारी, एक्सरसाइज नंबर फोर्थ में एक क्वेश्चन है फर्स्ट का थर्ड पार्ट। क्वेश्चन क्या है कि भाई फाई की वैल्यू हम तुम्हें दे रहे हैं, ये है x square plus y square plus z square और ई की पावर में दिया है कितना, माइनस के x square plus y square plus z square. बताइए सोचकर, ये जो फाई दिया गया है ये स्केलर फंक्शन है या वेक्टर फंक्शन है? कहीं पे वेक्टर दिखाई दे रहा तुम्हें? और इसकी पावर भी है भैया वन बाई टू, ये रही। तो तुम्हें मालूम है ये क्या है? ये ये आर स्क्वायर है, x square plus y square plus z square. अगर शॉर्ट में लिखना चाहो तो ये आर स्क्वायर है और ई की पावर माइनस के आर है, क्योंकि ये रूट में बनेगा ना, रूट आर ये नहीं बनेगा। तो ये ऐसा है क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन है ये फाइव बराबर। अब वो कह रहा है पहले तो मुझे एक बार, अच्छा एक बार बताओ, एक्स के सापेक्ष करके दिखाइए, जीरो नहीं, आर के अंदर एक्स होता है तो फर्स्ट सेकंड से करना पड़ेगा। पहला ऐसा कैसा ही ई की पावर माइनस आर का ई की पावर माइनस आर और फिर minus del r over del x आएगा, फिर प्लस इसका करो से क्या आएगा, टू आर आएगा, del r over del x आएगा और ई की पावर माइनस आर। हम जानते हैं del r over del x की वैल्यू जो होती है वो एक्स अपॉन आर होती है। तो इसमें पूरे में यहाँ पे आर स्क्वायर ई की पावर माइनस आर और इसकी वैल्यू आ जाएगी x upon r plus two r del r over del x और यहाँ आ जाएगा कितना, नहीं इसकी जगह भरेंगे ना, कितना, ए एक्स अपॉन आर और इनटू में ई की पावर माइनस आर। देखो ई की पावर माइनस आर तो सब में कॉमन आ गया और इस वाले आर से ही आर कट जाएगा, नहीं कट जाएगा, तो क्या बचेगा यहाँ माइनस के एक्स आर और यहाँ देखियो कितना बचा एक्स, एक आर से आर यहाँ भी कट गया, प्लस के टू एक्स बचे शायद, ये तो बचा मेरे ख्याल से। हाँ चाहो तो एक्स भी कॉमन ले लो, तो एक्स भी कॉमन ले लिया तुमने, तो क्या बचेगा बताओ, ए की पावर माइनस आर और अंदर बचेगा यहाँ पर माइनस के आर प्लस के टू, ये तो आएगा। सोच के बोलना, जैसे मैंने तुम्हें ये एक्स के साथ करके दिखाया, सिमिलरली लिख रहा हूं मैं इसी प्रकार, सिमिलरली लिख दिया del phi over del y, बताइए कितना आएगा, वाई ए के पावर माइनस आर और माइनस आर प्लस टू, और del phi over del z करने लगे तो जेड ई की पावर माइनस आर और माइनस आर और प्लस टू। अब कोई कह रहा है इसका ग्रेडियंट निकाल के दिखाओ, ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट क्या होता है डेल फाई, बताओ डेफिनेशन, फाई का एक्स के, फिर जे फाई का वाई के प्लस के फाई का जेड के, ये होता है। तो ये सारी जो वैल्यू तुमने निकाली है इसकी अलग अलग, ये यहां भर दो, आंसर आ गया। बताओ इसके अंदर डेल फाई डेल एक्स की वैल्यू जब यहां भरेंगे, ये वाली वैल्यू यहां और डेल फाई की ये, सब में कॉमन क्या आएगा वो बताओ सोचकर। ए की पावर माइनस आर भी आएगा, माइनस आर प्लस टू भी सब में कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा एक्स आई वाई जे और जेड के, बस ये ही ग्रेडियंट है।
कोई कहने लगा इसका मापांक निकाल दो, मापांक कैसे निकलता है बताइए? अंडर रूट जो एक्स के साथ हुआ है सारा उसका स्क्वायर, ए की power minus R minus R plus two into X का स्क्वायर, फिर आ जाएगा ए की power minus R minus R plus two into Y का स्क्वायर प्लस ए की power minus R minus R plus two into Z का स्क्वायर। ये पूरे में कॉमन क्या आएगा, लगाओ दिमाग, ए की पावर माइनस आर ये स्क्वायर है ना, बाहर निकल जाएगा, बोलो क्या आएगा, ए की पावर माइनस आर और माइनस आर प्लस टू बाहर, अंडर रूट में क्या बचेगा यहाँ, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, क्या बन जाएगा फिर दोबारा से आर, आई तो बन गया, तो ए की power minus R minus R plus two into में आर, बस यही आंसर है। उसने पूछा ग्रेडियंट निकाल दो, ये निकाल दी ग्रेडियंट, अब वो पूछ रहा है मोड़ निकाल दो, मोड़ निकाल दिया, सही है। तो इस तरह से क्वेश्चन सारे एक सही है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। बस एक एग्जाम्पल और बोल दिया बच्चों इन्होंने, वरना मुझे तो चैप्टर स्टार्ट करना था सीधा। चलिए जी एग्जाम्पल एक और कर देते हैं। एग्जाम्पल इन्होंने कहा है थर्टी फोर, और थर्टी फोर में है कर्ल निकालनी है। कर्ल किसकी निकालनी है भैया, A cross R upon R cube की, ये कर्ल निकालनी है। अब देखिए कर्ल निकालने के लिए इसने पहले लिख दिया है ए जो है इसके अंदर वो कांस्टेंट वेक्टर है, हाँ इसका अवकलन यदि तुम्हें करना है तो वो जीरो हो जाएगा। समझ में आ गई बात तुम्हें, ठीक। अब यहाँ पे दो तरीके हैं, अगर तुम शॉर्टकट लगाओगे, सारणिक बना करोगे, तो तुम्हें ए वेक्टर को अपने पास से मानना पड़ेगा आई जे के में, और आर वेक्टर को भी तुम्हें पता है, आर वेक्टर तो तुम जानते ही हो क्या होता है, X I plus Y J plus Z K, ऐसा कर सकते हो, सही है। वरना अगर तुम डेफिनेशन नहीं लगाना चाहते यहाँ पर, मतलब शॉर्टकट से नहीं करना चाहते, तो फिर तुम्हें कर्ल की जो परिभाषा है उससे उसे करना पड़ेगा, वो तुम्हारी मर्जी है। कर्ल की डेफिनेशन तो ये होती है, डेल संकेत दूं दूसरा या साथ सीधे लिख दूं, बताओ कर्ल की क्या परिभाषा होती है, आई लिखोगे, क्रॉस लगाओगे, डेल डेल एक्स करोगे और यहाँ पर लिखोगे ए क्रॉस आर बटे आर क्यूब, ये करोगे, सही है। अब तुम्हें यहाँ पर इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तुम्हें फर्स्ट और सेकंड से, लेकिन यहाँ तो नीचे भी आ रहा है, तो नीचे वाले को या तो ऊपर लाओगे, उससे करोगे फर्स्ट सेकंड से। डिवाइड रूल लगा नहीं सकते यहाँ पर, क्योंकि डिवाइड रूल में क्या आ रहा है, ऊपर की तरफ वेक्टर आ रहे हैं, तो वेक्टर में डिवाइड रूल नहीं होता, इसलिए आर को ऊपर लाओ, आर की पावर माइनस तीन और फर्स्ट और सेकंड से तब करो, सही है। या एक तरीका ये है कि हम ए को मान लें अपने पास से और आर को मान लें पहले, आई जे के मिलाकर, तब उसके बाद में शॉर्टकट से कर देंगे। जिससे तुम कहते हो मैं वैसे कर दूंगा, मुझे दोनों तरीके आते हैं, तो एक मिनट के लिए पहले है, इस क्वेश्चन को करने से पहले एक मान के चलो, यहाँ पर लिखो लेट करके ए वेक्टर मान लीजिए A one I plus A two J plus A three K, लेकिन ध्यान रखना A one A two A three यहाँ कांस्टेंट हैं, इनका अवकलन जीरो होगा क्योंकि ए वेक्टर कांस्टेंट है, तो उसके ये जो ए वन ए टू डाले तुमने ये भी कांस्टेंट होंगे। आर वेक्टर हम जानते हैं, आर वेक्टर जो होता है वो होता है X I plus Y J और प्लस जेड के। अभी मैंने इस क्वेश्चन को छोड़ दिया है, अभी हम केवल इतनी सी बात कर रहे हैं ये। अब तुम मुझे ए क्रॉस आर निकाल के दिखाओ सबसे पहले तो ए क्रॉस आर कितना होगा। जब ए क्रॉस आर करेंगे हम तो इसको भी डिटरमिनेंट्स बना कर देंगे शॉर्टकट से, क्योंकि क्रॉस हम हमेशा ऐसे निकालते हैं आई जे के करके। बताओ क्या आएगा, यहाँ आएगा ए वन, यहाँ ए टू और यहाँ ए थ्री, यहाँ आएगा एक्स, यहाँ वाई और यहाँ जेड। बताओ आई के साथ क्या बनेगा, आई के साथ ये दब जाएगा, दब जाएगा A two Z minus A three Y, ये आ गया, माइनस जे, हाँ हाँ, A one Z minus A three X, ये आ गया, फिर प्लस के के, फिर यहाँ बताइए ए वन वाई माइनस के ए टू एक्स, ये आ गया, ये आ गया हमारा ए क्रॉस आर। और क्या था, और था नीचे आर क्यूब, आर क्यूब था ना, तो मैंने यहाँ पर ए क्रॉस आर को आर क्यूब से डिवाइड कर लिया, तो आई के साथ भी ये आ जाएगा ए टू जेड माइनस के ए थ्री वाई बटे में क्या जाएगा आर क्यूब, और माइनस के जे इसके साथ भी, सबके नीचे मैंने आर डाल दिया, क्योंकि आर का मतलब होता है तुम्हें पता था under root X square plus Y square plus Z square. फिलहाल मैंने आर ही लिखा है, एक्स वाई जेड में नहीं लिखा क्योंकि फिर वो लेंथ हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने ए थ्री एक्स डाल दिया और अपॉन में कितना आर क्यूब और प्लस के के डाला, ए वन वाई माइनस के ए टू एक्स अपॉन में आर क्यूब। देखिए ए वन ए टू में ध्यान रखना लिखने में कभी जल्दीबाजी में गड़बड़ हो जाए। तो हमने देखिए आई जे के में बना लिया है, ये रहा आई जे के में बन गया, अरे बन तो गया सर आई जे के में। अब मैं यहाँ शॉर्टकट लगा सकता हूँ, मुझसे कहा गया है इसकी क्या निकालो, कर्ल, तो कर्ल निकाल दूंगा फिर स्टार्टिंग बना के। याद करो कर्ल कैसे निकलती है। अब तुम्हें कर्ल निकालनी है, कर्ल किसकी निकालनी है, ए क्रॉस आर वेक्टर बटे आर क्यूब की। तो मैंने शॉर्टकट क्या बताया था, डिटरमिनेंट बना लो, पहले आई जे के लिखो यहाँ पर, फिर डेल डेल एक्स लिखो, फिर डेल डेल वाई और डेल डेल जेड लिखो। अब फिर यहाँ पे लिखो आई का कोएफिशिएंट क्या आया, A two Z minus A three Y upon R cube. फिर यहाँ बता दो माइनस को अंदर ले लेना, ए थ्री एक्स लिख दो पहले और माइनस के A one Z upon R cube, और फिर लास्ट वाला लिख दो, बोलो ए वन वाई माइनस के A two X upon R cube, ये लिख दिया। बस छोटी सी बात बताओगे मुझे, अब इसको बस डिटरमिनेंट सोल्व करना और कुछ नहीं करना।
देखो थोड़ा लेंथ ही होगा ये, आई दबाओगे आई, तो पहले ही बताओ ये दब जाएगा, ये दब जाएगा, इसका किसके साथ करना वाई के, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ इसका मुझे वाई के करना इस सारे का, किसका A one Y minus A two X upon R cube का, फिर माइनस आएगा, इसका करना है जेड के, तो मैंने यहाँ जेड के लिख दिया है, बताओ क्या आएगा ए थ्री एक्स माइनस के A one Z upon R cube. अब मैं और नहीं करूंगा, मैं यहाँ लगा दूंगा समेशन, या ऐसा कर देना प्लस लगा के दो ब्रैकेट बना देना, तो ऐसे ही होगा जे वाला, ऐसे ही होगा के वाला। अभी हम कर नहीं रहे हैं फिलहाल, मैंने इसको हटा दिया यहाँ से, ब्रैकेट भी हटा दिया क्योंकि ये खुद ही लेंथ इतना बैठ जाएगा। समेशन लगा दिया, लगाना चाहो लगा दियो, ना सही। अब बताओ तुम यहाँ पर करके दिखाओ, क्या अंदर की ओर अब कहीं वेक्टर बचे? यहाँ कहीं वेक्टर नहीं है। अब तुम साधारण जैसा अवकलन करते हो वैसा कर लीजिए, डिवाइड रूल लगाना चाहे डिवाइड रूल लगा लीजिए, आर को ऊपर लगा करना आर को ऊपर लगा कर दीजिए। तो यहाँ पे डिवाइड रूल लगा लें, चलो करो, पहले इसका करना इस वाले का, आर के पावर सिक्स हो जाएगा, आर के पावर तीन नुकन हुई, ऊपर वाले का वाई के सापेक्ष करना वाई के, तो ए वन बचेगा केवल और ये सब जीरो हो जाएगा, फिर माइनस आएगा, अब ऊपर वाला ऐसे ही बचेगा ए वन वाई माइनस के ए टू एक्स। अब इसका क्या होगा नीचे वाले का थ्री आर स्क्वायर और del R over del X आएगा, ये नहीं वाई के, वाई के, हाँ वाई बिल्कुल सेम। अब यहां करना आर के पावर कितना जाएगा सिक्स, आर के पावर तीन ऊपर नुकन हुई, अब करना है तुम्हें जेड के, तो बताओ इसका जीरो, इसका माइनस के ए वन बचेगा, ये तो बचेगा। फिर बताओ क्या करेंगे, ए, एक मिनट एक मिनट लिखने में थोड़ी जल्दीबाजी हो जा, हाँ माइनस, फिर फिर माइनस लग गया, ऊपर वाला ऐसा कैसा ही ए थ्री एक्स माइनस के ए वन जेड, अब नीचे वाले करो थ्री आर स्क्वायर और del R over del Z, ये तो आएगा। और थोड़ा सा आसान करने की कोशिश करो, डेल आर डेल वाई की वैल्यू ये खोल दो और फिर पूरे में कॉमन वॉमन लेकर इसे आसान बनाने की कोशिश करो जितना बना सकते हो। आई यहाँ बताओ ये तो नहीं रहेगा ए वन आर क्यूब, यहाँ बताओ पीछे की तरफ ए वन वाई माइनस के ए टू एक्स इंटू में थ्री आर स्क्वायर और इसका बन जाएगा आर अपॉन नहीं वाई अपॉन आर, ये तो बैठेगा, और अपॉन में आर की पावर सिक्स है, पूरे में आर की पावर सिक्स नीचे ले लूं, नो आर की पावर सिक्स, यहाँ माइनस है, माइनस से अंदर एडजस्ट कर दूं तो प्लस हो जाएगा ए वन आर क्यूब और यहाँ प्लस हो जाएगा, कितना जाएगा A three X minus A one, है बाहर माइनस ना आए प्लस तो हो जाएगा ना, और अंदर वाला तो माइनस ही जाएगा, और यहाँ जाएगा थ्री आर स्क्वायर,
सर जी ये प्लस है यहाँ पे भी A one R cube A one R cube plus
ये
sir नीचे।
ये प्लस हो जाएगा माइनस माइनस।
अच्छा ये वाला माइनस प्लस हो जाएगा। अच्छा ये कह रहे हो तुम, ये वाला प्लस हो ही गया। हाँ, और यहाँ बताओ, यहाँ पे three R square into Z upon R, ये रहा। और थोड़ा सा आसान करो, देखो यहाँ पर ये वाला, चलो बाद में इकट्ठा करेंगे। A one R cube minus ये आर सा आर कट जाएगा, तो थ्री वाई लिख दो शुरू में, ए वन वाई माइनस के ए टू एक्स, बस और तो कुछ नहीं है।
आर बचा।
आर तो कट गया ना, एक आर बचेगा, हाँ आर बचेगा, और प्लस के ए वन आर क्यूब, और यहाँ देखियो थ्री आर बचा और जेड बचेगा, है, और ए थ्री एक्स और माइनस के ए वन जेड, ये मेरे ख्याल से तो इतना बचा। अब और कैलकुलेशन कर लो, देखिए बच्चों क्या क्या इकट्ठा करिए रहा आई, हम्म, ये वाले ये वाले तो एक जगह आ गया two A one R cube, और देखियो जैसा यहाँ पे आ जाएगा ए वन वाई स्क्वायर जाएगा, इंटू में आर भी आ जाएगा, और भी कहीं है ऐसा नहीं है, तो three A one Y square, इसकी इसमें करियो इंटू में आर भी आएगा, इसकी इसमें करियो प्लस के हो जाएगा three A two X Y into में आर, और यहाँ करना प्लस के थ्री ए थ्री और आर और जेड एक्स आएगा, है, और माइनस से कितना आ जाएगा थ्री ए वन और आर आएगा और जेड का स्क्वायर आएगा।
माइनस सर ये आर भी तो
ये तो बैठे ठीक जी। अब, अब हमें तीन बनाने हैं, ऐसे तीन होंगे ऐसे ही, जैसे ये निकला जेड के आई के, ऐसे जे के आएगा, ऐसे ही के के आएगा, फिर सारे इकट्ठे करने हैं तुक्के लगा लगा के। चलो भी करते हैं आई, और कहीं समानता है इनके अंदर, किसी के अंदर कुछ नहीं समानता, लगाए तुक्के, चलो तो तुक्का लगाना तो लगाइए जरा, है कौन सा वाला,
आर लेके एक आर कट जाएगा।
मतलब जे वाला बताओ अब।
टू ए आर
हाँ टू, इसमें ए वन आया तो इसमें ए टू आएगा, ए टू आर की पावर तीन माइनस के थ्री ए टू, और यहाँ आ जाएगा
यस या माइनस हो जाएगा।
ये एक्स था तो इसमें वाई के आया और एक देखो पीछे जेड के आया, तो इसमें कर रहे हैं हम वाई के, तो इसमें आया होगा हाँ एक्स आया होगा, एक्स तो आया होगा, जेड आया होगा, जेड स्क्वायर आर, और लास्ट वाला बोलियो माइनस के थ्री ए टू, और यहाँ आया होगा आर एक्स स्क्वायर।
तो वाई
अब बीच वाले बोलना प्लस के थ्री,
सर ये मैट्रिक्स सोल्व हो रही है। Three A two Y Z. Matrix solve करते हैं। ऐसे ही करते हैं क्वेश्चन सही है जाओ सही है वरना गलत जाओ तो आ गए।
शॉर्टकट ज्यादा लेंथ ही पड़ गया है तो हैं,
ठीक है सॉल्व करना है।
<laughs> ऐसे ही करेंगे सब, और कौन करेगा बच्चों। एक बार तुम भी देख लो जरा, ये बड़ा तुक्का लगाना पड़ा इस क्वेश्चन में, हम अटक गए थे बीच में ही, धोखा हो गया था। देखो यहाँ तक तो हमने कर ही लिया था, ये, ये यहाँ तक तो ये आर क्यूब भी ले लेता, कहाँ तक आ गए थे हम, यहाँ तक कर लेता है, हाँ ये यहाँ तक आ गए थे हम बच्चों। अब हमें जैसा आई के साथ था ये, ऐसे ही हमें जे के साथ करना था, के के साथ करना था, तो हम यहाँ इलझ गए थे, हम समानता नहीं बैठा पाए थे, जिससे कि हमें जे वाला और के वाला लिखने में आसानी हो, तो वो नहीं ढूंढ पाए थे हम। तो हमने यहाँ पर तुक्का लगाना शुरू करा। हमने क्या तुक्का लगाया यहाँ पर, इस जगह, इस जगह यहाँ पर एक्स स्क्वायर जोड़ा और एक्स स्क्वायर घटा दिया, तो तीन एक्स स्क्वायर के हो गए, और जो एक्स स्क्वायर घटाया था इन तीनों में माइनस ले लिया कॉमन, तो क्या बचेगा यहाँ पर, वही तुमने माइनस जब कॉमन लोगे यहाँ पर तो क्या आएगा, माइनस के एक्स स्क्वायर माइनस के वाई स्क्वायर माइनस के जेड स्क्वायर को क्या लिख सकते हो तुम, आर स्क्वायर, यही तो है। तो इसे माइनस के आर स्क्वायर लिखा जाता है, तो ये पीछे वाला जो है ना माइनस के आर स्क्वायर लिख दिया, बाकी सब सेम लिखे हैं ऐसे कैसे ही। अपॉन में आर के पावर फाइव है। फिर अब इसकी ए वन के अंदर मल्टीप्लाई कर ली, ए ये कर ली, तो इससे हमें क्या मिला वो देखो क्या मिला इससे, एक मिनट के लिए। इसमें हमने जो ए वन वाला था उसे तो बाहर रखा, और जो ये, ये वाले, ये वाले, ये वाले और ये वाले, इनमें देखो तीन कॉमन आ रहा सारों में, और बाकी जैसे बचे हुए थे वैसे लिख दिए। इनमें भी हमने समानता ढूंढ ली, इन सब में एक्स कॉमन था तो एक्स निकाल लिया बाहर, तो ये बच गया A one X, A two Y, A two Z, A three Z, और ये बन गई ए की ये रहा ए वेक्टर और ये रही आर, इन दोनों की डॉट बन गई है। तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे डॉट, इसकी जगह पूरे की जगह क्या लिख दिया ए डॉट आर, और बटे में क्या है आर क्यूब, आर की पावर फाइव, ठीक। तो इससे हमें अब जे वाला लिखने में समान मतलब दिक्कत नहीं आने की। अब जे वाला लिखा हमने यहाँ पर, अब यहाँ समेशन खोल दिया हमने यहाँ पर, मतलब जो है अब इसे खोल के रख दिया। पहले तो ये आई वाला करा, सिमिलरली कर दिया जे वाला, जे वाले में यहाँ ए वन आया आई वाले में, तो अब की बात जे वाले में ए टू आएगा, के वाले में क्या आ जाएगा ए थ्री आ जाएगा। यहाँ पे तीन एक्स आया, वाई वाले में जे वाले में वाई आ जाएगा और के वाले में जेड आ जाएगा, सही है। फिर तीनों को जोड़ दिया, ए ये वाला जोड़ा, ये और ये, तो ये लिख दिया ये रहा, और पीछे वाले तीनों जोड़ दिए तो ये लिख दिया। बस यही आंसर था इसके अंदर। इस पूरे को लिख दिया हमने ए वेक्टर, ए ये बन गया तुम्हारा minus one upon R cube, ये बन गया ए वेक्टर ये, और थ्री ए डॉट आर, और अपॉन में कितना है आर की फाइव, और ये बन गया आर वेक्टर ये रहा। बस यही प्रूफ करना था। तो हमने ये कोई आइडेंटिटी का यूज नहीं करा है इसके अंदर कहीं पर भी, बिना आइडेंटिटी करे हैं सारे क्वेश्चन। ये उतारिए, कहाँ से उतार देते हैं, एक मिनट जरा इनका वो।